दोस्तो यदि आप किसी तरह की फूड कार्ट लगा रहे हैं या आपकी फास्ट फूड की दुकान है तो आपको इस तरह के स्टेंडिंग फूड टेबल और इस तरह के काउंटर बनवाने की जुरूरत पड़ेगी जो कि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा टेबल और स्टेंडिंग टेबल और साथ में ये वाला टेबल कौन सा कितने वेट में बनता है और कितने रुपे का बनता है तो शुरू करते हैं दोस्तो मेरा नाम है मोली सिंग आप देख रहे हैं एसस फाइबर ग्लास एंड फैब्रिकेशन वर्क्स जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम अभी तक सिर्फ लोहे का ही ज्यादा काम कर रहे थे अभी हमने 2023 से स्टील का भी काम शुरू कर दिया है तो अब से आप हमसे इस्टील का काम भी करवा सकते हैं तो शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले मैं ये स्टैंडिंग टेबल की बात करूंग इसके निच्छे अभी गुट के लगने वाले हैं आप लग integration है आप जैसी मान करोगे हम उस तरह का माल मेटीरियल इसमें लगा देंगे टोटल वेट 15 kg है और 31,500 रुपे किलो के हिसाब से 202 का माल है जिंदल्स्टील जेस डबल्यू का दिंदल्स्टील का माल है 202 ग्रेड का माल लगा हुआ है 30 Western रुपे किलो है वेट 15 किलो है 5250 रुपे में यह है एक Standingåion टेबल बनके रेडी हुई है इसके बाद तो इसी तरह की एक दूसरी टेबल है तो इसको तो साइड में कर देते हैं इसकी तो दुबारा बताने की जुरूरत नहीं है तो यह भी सेम ही है उसी तरह की 15 किलो वेट है बावन सो पचास रुपे की यह है पार्टी ने बनवाई है कुछ समान रखने के लिए इसके उपर इ निचे एक पॉर्शन अलग से दे दिया जिसके अंदर शीट में लगाई पाइप लगा दिया जैसे की कोई गिल्ला होने वाला समान इस पर रखा जाएगा जिससे की पानी जो है वो नीचे बैटा जाएगा उपर नहीं रुकेगा तो इसलिए इस तरह का बनवाई है इसमे शू लग सकते हैं बूट लग सकते हैं जो निचे लगते हैं पाइप में यहां पे वो पार्टी की डिमांड पर आपको कैसा चाहिए तो दोस्तो यह भी जेस डबल्यू जिंदल स्टील से बना हुआ है इसका टोटल वेट 30 केजी है जो की साड़े 300 रुपे किलो के हिसाब स दस अजार 500 रुपे में बनके रेडी हुआ है जिसके अंदर हमारी लेबर हमारा स्टील सारा माल मेटिरियल इसी के अंदर आ गया है 202 ग्रेड का स्टील है जिंदल स्टील ठीक है तो दोस्तो अब सबसे लास्ट में मैं आपको इस टेबल या काउंटर के बारे में थोड़ यहां पर आएगा और यह देखें यहां पर आप देख सकते हैं यह कटिंग करी गई है ग्रेंडर से लेकिन उसके बाद फिनीशिंग दी गई है इसको तो यह जो कटिंग की यह एकदम फिनीशिंग से करी है जिससे की हाथ में लगने का कोई दर नहीं है किसी तरह कोई दिक कस्टमर को अभी कस्टमर यहां से उठाएगा और अपना मस्ती से खाएगा तो यह चीज है मेरे को लगता है आप सब चीजें पूरी तरह से समझ गए होंगे इसके अलावा वीडियो के एंड में इन सब की सिंगल सिंगल और सोटो और कुछ सिनमेटिक शोट्स आपको देखने को मिलेंगे वीडियो के एंड में और अब मैं इसका आपको रेट बताएता हूं इसका वेट है दोस्तो 28 kg इसकी शेप आप देख सकते हैं डाइफिट गहराई है तीन फिट वाइड है चार फिट इसकी आइट है और तीन फिट पे ये ये जो बेस है इसका ये लगा हुआ है ठीक है इसका वेट है 28 kg और साड़े 300 रुपे किलो के हिसाब से यह जो काउंटर है या सर्फ टेबल है य 2800 रुपे में complete ready हुई है जिसके अंदर हमारी labor भी आगी हमारी finishing भी आगी पूरा स्टील भी आ गया welding welding सब कुछ आ गया इसी के अंदर पूरा complete 202 grade का स्टील है बार बार आपको बता रहा हूं और आज 7 February 2023 आज की date कम है rate आपको बता रहा हूं हो सकता है 15 दिन के बाद कुछ rate change हो जाए बढ़ जाए या कम हो जाए उसके हमारा control नहीं है जैसा स्टील का price बढ़ेगा हमारा भी price बढ़ जाएगा तो यह अभी के rate है मैं जो आपको rate बता रहा हूं यह हर्याना के एलनाबाद के हमारे rate है आप किसी दूसरे शेर में रहते होंगे तो हो सकता है वहाँ rate अलग हों आप हमसे यहां पे आके order देके अपना पसंद का माल material बनवा के यहां से लेके जा सकते हो इसके अलावा यदि आपको कोई steel के gate, railing, grill कुछ भी बनवाना है तो वो भी आप हमें order देके बनवा सकते हो बशर्ते आप हमारे नजदीक होने चाहिए 100-200 km की range में हम का होच सकते आपका काम नहीं कर पाएंगे वैसे तो मैंने इन सब table की counter की आपको जानकारी दे दिया बाकी यदि फिर भी कोई सवाल आपका छूट गया है तो आप comment कर सकते हैं इसके अलावा every Sunday रात को 9 बजे मैं live आता हूं Instagram पे SS fiber दोनों पे वहां पे आके आप मुझसे face to face जो भी आपका सवाल है आप मुझसे पूछ सकते हैं श्टील से related लोहे से related fiber sheet से related जिस भी केटेगरी में आपका सवाल है अमारे दंदे से related उसमें आप सवाल जवाब मेरे साथ कर सकते हैं आशा करता हूँ, आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, इंस्टाग्राम पे मुझे फोलो करें, मॉली सिंग 1986, मेरी इंस्टाग्राम आइडिया, फोटो यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठैंक्यू फर वाचिंग वीडियो देखने के लिए आपका धन्यावाद, चलो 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 चलो, पिछा पिछा पुझा पोड़ दोड़ाँ झो मुझा उचाने के लिए कि दूख पूम आपका पुझा आपका छोड़ाँ